जय हिंद साथियों, Rojgar With Pinkesh YouTube channel में आपका स्वागत है। जैसा कि हमारे सभी साथियों को पता है कि हमारे चैनल पर Surveillance Worker और Sanitary inspector की क्लासें लगातार चल रही हैं, तो हमारे सभी साथियों से आपसे गुजारिश है कि चैनल पर बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको सभी प्रकार की जानकारी समय समय पर मिलती रहे। ठीक है, तो चलिए आज हम ये तीसरा प्रैक्टिस सेट लेकर के आए हैं Surveillance Worker का, जिसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हमारे पूछे गए थे कब उसमें। तो ये क्वेश्चन जो हमारे हरियाणा एच एस एस सी के द्वारा पूछे गए हैं Sanitary inspector worker exam में, तो उसी से मैं आज ये पेपर लेकर के आया हूँ। तो हम बहुत जल्दी अपने प्रैक्टिस सेट को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो कि पानी की पानी की साबुन पानी की साबुन को नष्ट करने की क्षमता क्या कहलाती है। ठीक है, तो चार ऑप्शन दिए हैं, कठोरता, पेयता, शुद्धता या स्वादिष्टता। तो इसका ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, कठोरता। पानी की जो है साबुन को नष्ट करने की जो क्षमता है वो क्या कहलाएगी, वो कठोरता कहलाएगी। ठीक है, अब आपके सामने क्वेश्चन नंबर दो है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा पौधा आधारित कीटनाशक है। निम्नलिखित में से कौन सा पौधा आधारित कीटनाशक है। ठीक है, तो पहला ऑप्शन डीडीटी और अगला ऑप्शन है आपका पायरेथेरम और तीसरा ऑप्शन आपका मेलाथियोन और चौथा ऑप्शन है आपका पेरिस ग्रीन। तो चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, तो बताइए कौन सा इसमें सही है। तो इसका जो है हम आपको बताएं ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा, पायरेथेरम। निम्नलिखित में से कौन सा पौधा आधारित कीटनाशक है, तो पायरेथेरम। पायरेथेरम जो है वो कीट कीटनाशक आधारित पौधा है। ठीक है, राइट ऑप्शन। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है हमारा कि घर के अंदर वेक्टर नियंत्रण की कौन सी विधि उपयुक्त है। जो हमारे घर होते हैं, घर में हम वेक्टर मतलब जो कीटनाशक वगैरह होती है उनको नियंत्रण करने के लिए कौन सी विधि का उपयोग उपयोग करते हैं। तो पहला ऑप्शन आपका दे रखा है कोल्ड फॉर्मिंग, दूसरा है स्प्रे स्पेस स्प्रे और तीसरा थर्मल फॉगिंग, चौथा है एयरक्राफ्ट फॉगिंग। तो ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो, स्पेस स्प्रे। जो घर के अंदर हमारे बैक्टीरिया वगैरह होते हैं, जो कीटाणु वगैरह होते हैं, उनको मारने के लिए, उनको ख़त्म करने के लिए हम जो घर में उपयोग करते हैं वो है आपका स्पेस स्प्रे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है सीओपीडी के निदान और मूल्यांकन के लिए सोने का मानक कौन सा है। तो इसके चार ऑप्शन दिए हैं, बलगम परीक्षण, नैदानिक परीक्षण, छाती का एक्सरा और स्प्रे स्पेरोमेट्री। ठीक है, जो सीओपीडी होता है आपका, सीओपीडी के निदान और मूल्यांकन के लिए सोन सोने का मानक सोने का मानक कौन सा है। ठीक है, तो इसमें चार ऑप्शन दिए कि बलगम, यानी कि आपको बलगम की बलगम की जांच करानी चाहिए या नैदानिक परीक्षण कराना चाहिए या फिर एक्सरा कराना चाहिए। ऑप्शन चौथा है आपका स्प्रोमेट्री करानी चाहिए। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर चार, स्प्रोमेट्री। ठीक है, स्प्रोमेट्री जो है आपका, ये इसका ऑप्शन बिल्कुल राइट है। इसी के द्वारा हम अपनी जो सीओपीडी रोग होता है उसका निदान कर सकते हैं, इसके द्वारा उसकी जांच की जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर पाँच, फैक्ट्री के भीतर सुरक्षा अधिकारियों द्वारा प्रत्येक तिमाही में एक बार आंतरिक लेखा परीक्षण निरीक्षण निम्न अनुसार होता है, ठीक है। देखिए जो फैक्ट्री होती है, हमारे कारखाने वगैरह होते हैं, उनमें जो सुरक्षा अधिकारी होते हैं, सिक्योरिटी सुपरवाइजर वगैरह, तो उनके द्वारा जो है हर तीन महीने बाद एक उसका निरीक्षण किया जाता है पूरे ऑफिस वगैरह सारी चीज़ों का। तो उसके किसके नियम के अनुसार होता है, तो उस नियम की इसमें पूछ रहा है कि कौन से नियम के अनुसार होता है, ठीक है। तो ऑप्शन आपका दे रखा है, पहला ऑप्शन आपका थ्री सुरक्षा लेखा परीक्षक, और दूसरा है आपका स्तर वन सुरक्षा लेखा परीक्षक, तीसरा स्तर फोर लेखा सुरक्षा परीक्षक, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर दो, मतलब सॉरी ऑप्शन नंबर दो, स्तर वन सुरक्षा लेखा परीक्षा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः की ओर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन नंबर छः की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छः हमारा है, पर्यावरण स्वच्छता समिति द्वारा पानी की कितनी आवश्यकता की सिफारिश की गई है। जो हमारा पर्यावरण स्वच्छता समिति है उसकी द्वारा जो पानी है, पानी की कितनी आवश्यकता की सिफारिश की गई है कि हमें पानी की आवश्यकता प्रतिदिन व्यक्ति को, एक व्यक्ति को कितनी पानी की आवश्यकता है प्रतिदिन। तो इसका ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका 135 लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन। आज के समय पे हमारा जो सिफारिश की गई है उसके तहत हमारा जो है 135 लीटर प्रति व्यक्ति के लिए पानी की आवश्यकता है, ठीक है। अब है क्वेश्चन नंबर सात, डीप ट्रेंच शौचालय की गहराई लगभग कितनी होनी चाहिए। डीप ट्रेंच, देखिए कई प्रकार के शौचालय होते हैं, उनमें से एक होता है डीप ट्रेंच शौचालय। इसकी गहराई का यहाँ पर पूछ लिया कि कितनी गहराई इस पर होनी चाहिए। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, ऑप्शन नंबर तीन, दो से दो टू पॉइंट पचहत्तर मीटर, यानी कि दो मीटर से टू पॉइंट पचहत्तर मीटर के बीच में इसकी आप जो है गहराई ले सकते हैं, ठीक है। या तो दो मीटर होनी चाहिए या फिर उससे अधिक भी हम ले सकते हैं, लगभग मान के चलें दो से तीन मीटर के बीच में आप इसको रख सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा एक रोग एक रोग सैंड फ्लाई के कारण होती है, ठीक है। कौन सा एक रोग सैंड फ्लाई के कारण होती है, एक जो हमारी सैंड फ्लाई मक्खी होती है उसके द्वारा कौन सा रोग होता है, ये पूछना चाह रहा है, ठीक है। तो इसका देखिए मैं आपको चारों ऑप्शन ना पढ़ करके, अगर चारों ऑप्शन अलग अलग पढ़ूंगा तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं जो ऑप्शन सही ऑप्शन है उसी को बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो है आपका लेस मनी यसिस, जो सैंड फ्लाई मच्छी होती है, मक्खी होती है, उसके द्वारा लेस मनी यसिस रोग होता है, ठीक है। मलेरिया आपको पता है, मलेरिया मलेरिया किसके द्वारा होता है, मलेरिया जो रोग है वो आपका मादा मच्छर के द्वारा फैलता है, ठीक है। टाइफाइड, टाइफाइड जो आपका दूषित पानी से होता है। चिकनगुनिया, चिकनगुनिया ये क्या है, एक पॉक्स बीमारी है जो पक्षियों द्वारा फैलती है अधिकतर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है अब हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम को किस वर्ष अधिनियमित किया गया था? उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम को किस वर्ष अधिनियमित किया गया था, ठीक है। तो इसका आंसर हमारा ठीक हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, उन्नीस सौ छियासी, ऑप्शन नंबर उन्नीस सौ दो क्या है, उन्नीस सौ छियासी। उन्नीस सौ छियासी में हमारा जो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम है उसको पारित किया गया था, उसको अधिनियम में लागू किया गया था, ठीक है। अब है क्वेश्चन नंबर दस, यूनिसेफ का प्रशासनिक और संगठनात्मक मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? जो यूनिसेफ संगठन है उसका मुख्यालय आपका कहाँ स्थित है? तो ठीक है, देखिए इसका आंसर ठीक हो जाएगा आपका दो, दो नंबर। इसका जो मुख्यालय स्थित है यूनिसेफ का वो न्यूयॉर्क में स्थित है, और न्यूयॉर्क कहाँ पड़ता है आपका? न्यूयॉर्क पड़ता है आपका अमेरिका में, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह, एक स्विमिंग पूल में एक तैराक के लिए कितना क्षेत्र अनुशंसित होता है? जो स्विमिंग पूल होता है जिसमें हम तैराकी सीखते हैं या तैराकी करते हैं, उसमें एक स्विमिंग पूल में तैराक के लिए कितना अनुशासन क्षेत्र चाहिए, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? Option number four right answer हो जाएगा, चौबीस फीट, ठीक है, चौबीस वर्ग फीट इसको बोलती है, ठीक है, चौबीस वर्ग फीट। अब है क्वेश्चन नंबर बारह, निम्नलिखित में से कौन रॉप्टो में अंडे देता है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका क्यूलेक्स। क्यूलेक्स जो है वो रॉप्टो में अंडे देती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर तेरह, ओजोन परत मुख्य रूप से किसे अवशोषित करती है? ठीक है, तो जो ओजोन परत है हमारी, जैसा कि आप सभी साथी जानते होंगे कि ओजोन परत हमारी सूर्य की पराबैंगनी किरणों से क्या है, सुरक्षा करती है। ये मनुष्य का इसको सुरक्षा कवच भी कहा जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर ठीक हो जाएगा हमारा, इसका आंसर होगा राइट। चौथा क्वेश्चन, चौथा ऑप्शन राइट हो जाएगा। अल्ट्रा अल्ट्रा वायलेट बी के विकिरण, अल्ट्रा वायलेट बी जो किरणें होती हैं उनको ये अवशोषित करती है। सूर्य से जो अल्ट्रा वायलेट किरणें निकलती हैं उनको ये अवशोषित करती है और पृथ्वी पे आने से उनको रोकती है, ठीक है। अब बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर हमारा चौदह, क्वेश्चन कह रहा है भारत में जल परिवहन प्रणाली का इस्तेमाल पहली बार कहाँ किया गया था? भारत में जो जल वहन जल परिवहन प्रणाली है इसका इस्तेमाल पहली बार कहाँ पर हुआ था? तो देखिए जैसा कि सभी साथी जानते हैं जल परिवहन प्रणाली का होता है जो हमारा नदी वगैरह होती हैं उनमें जहाज वगैरह का आवागमन करना, ठीक है। तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा आपका पहला कोलकाता। कोलकाता में हुगली नदी में सबसे पहले ये क्या है, इसका जल परिवहन प्रणाली का इस्तेमाल किया गया था, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन है आपका पंद्रह, थर्मल फॉग प्रणाली के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? जो थर्मल फॉग प्रणाली होती है उसके अंदर कौन सा कथन नहीं है, उसके साथ मान उसमें कौन सा कथन नहीं माना जाता है? तो ठीक है, तो इसका देखिए गलत पूछा है तो गलत वाला हो जाएगा आपका पहला, अवलोकन करने योग्य धुंध नहीं देखी जाती है, ये गलत ऑप्शन है, ठीक है। ये आपका सही हो जाएगा। थर्मल फॉग प्रणाली के अंतर्गत उच्च लागत आती है, ठीक है, ये भी सही है। मंदक अधिक मंदक की अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है। क्वेश्चन नंबर वो चौथा ऑप्शन है, मशीनरी से आग का खतरा होता है, ये भी बिल्कुल ठीक बात है। अब है क्वेश्चन नंबर सोलह, फिलेट गन किस का एक उदाहरण है? जो फिलेट गन होती है उसका उदाहरण, चार ऑप्शन दिए इसमें से एक उदाहरण कौन सा है उसका? तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा वो राइट हो जाएगा तीसरा ऑप्शन, हस्तचलित स्प्रे। ये जो है फिलेट गन जो मशीन है जिससे हम कीटनाशक वगैरह दवाई छिड़कते हैं, तो ये कौन सी होती है? ये होती है आपकी हस्तचलित स्प्रेयर, हस्तचलित हाथ से चलाने वाली स्प्रेयर, ठीक है।
अब हम बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या कह रहा है कि प्रदूषण को प्रदूषण को आयोजन कर चरण के दौरान ही निवासी स्थानों से दूर रखने की घटना को क्या कहा जाता है? ठीक है, प्रदूषण औद्योगिकों को आयोजन चरण के दौरान ही निवासी स्थानों से दूर रखने के लिए की घटना को क्या कहा जाता है? ठीक है, तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा आपका तीसरा, अंचलीकरण। इस घटना को हम अंचलीकरण कहते हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर अठारह की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है हमारा, जहां पर्याप्त भूमि उपलब्ध नहीं होती है वहां कचरा निपटान की सबसे अच्छी विधि कौन सी है? जहां पर पर्याप्त भूमि नहीं है हमारी, वहां पर हम कचरा निपटान की कौन सी विधि का प्रयोग करते हैं? ठीक है, तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर चार, इंसिनरेशन इंसिनरेशन विधि। ठीक है, जम डंपिंग डंपिंग विधि जो होती है जहाँ पे हमारे पास पर्याप्त भूमि हो वहीं हम डंपिंग एरिया बना सकते हैं। टेंचिंग विधि, टेंच विधि भी हम वहीं बना सकेंगे जहाँ पर हमारे पास ज़मीन होनी चाहिए, क्योंकि टेंच विधि के अंदर हमें गड्ढे की आवश्यकता होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर उन्नीस, ग्रामीण क्षेत्रों में जैविक कारकों द्वारा मृदा प्रदूषण का सबसे प्रमुख स्रोत क्या है? जो हमारे ग्रामीण क्षेत्र होते हैं उसमें जैविक कारकों के द्वारा जो मृदा प्रदूषण होता है उसका सबसे प्रमुख स्रोत क्या है, सबसे ज़्यादा प्रदूषण किससे फैलता है? ठीक है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर तीन, खुले में शौच। उद्योग से नहीं होता, कृषि से भी इतना नहीं होता, विकिरण से नहीं होता, खुले में शौच। हम जो ग्रामीण क्षेत्रों में खुले में शौच करते हैं उससे अधिक मृदा प्रदूषण होता है। मृदा प्रदूषण आप जानते होंगे मिट्टी प्रदूषण। ठीक है, क्वेश्चन नंबर लास्ट है हमारा बीस, इनमें से कौन सा माध्यम नहीं है जिसके द्वारा मल संबंधित पदार्थ के द्वारा बीमारियां फैल सकती हैं? तो दूसरा है आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा इसका एयरोसोल। एयरसोल उंगलियों के द्वारा भी हमारे अंदर जो है बीमारियां फैलती हैं, जल के द्वारा भी बीमारियां फैलती हैं और मक्खियों के द्वारा भी फैलती हैं। जो एयरोसोल है उसके द्वारा बीमारियां नहीं फैलती। ठीक है, तो इसका लास्ट लास्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये थे हमारे आज के महत्वपूर्ण बीस टॉप क्वेश्चन जिनके बारे में हमने आपको बताया। और सभी साथियों से हमारा अनुरोध है कि सभी साथियों से हमारा अनुरोध है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि सभी बच्चों तक ये महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है वो पहुंच पाए। देखिए लगातार आप हमारे चैनल पर बने रहिए, प्रत्येक दिन आपको हर रोज़ आठ बजे एक बीस नंबर का प्रैक्टिस सेट आपको देखने को मिलेगा। और ये प्रैक्टिस सेट नहीं है, ये आपको प्रैक्टिस सेट नहीं है, ये मैं बात करूँ एम्स का, ए एम्स एम्स का आपका एम्स का मॉडल पेपर है जो एम्स ने लिया था। एम्स किसने? एम्स जोधपुर, जोधपुर में जो पेपर हुआ था आपका, ये वो पेपर है पूरा। ठीक है, तो इसको हम हल्के में ना लें, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके पेपर में आने अनिवार्य है। आप लगातार क्लासों से जुड़ते रहिए, सारे क्वेश्चन आपको एक हुब हुब क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, धन्यवाद।